नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, jharkhand के संथाल में भी दूसरा केस मिला है। देवघर में सारवां प्रखंड है, वहां पर जो गांव भुरकुंडा में यह केस मिला है, ये एक आदिवासी बहुल गांव है, आदिवासी बहुल इलाका है और यहां पर माना जा रहा है कि यहां जो युवक मिला है वो दरअसल उसको क्वारंटाइन पीरियड पूरा हो जाने के बाद घर भेज दिया गया था, लेकिन जैसे ही केस मिला वहां पर तो दूसरे जो केसेस हैं लगातार उसके बारे में शिनाख्त की गई, उस मरीज के साथ कांटेक्ट ट्रेसिंग की गई कि किन किन लोगों की थी और ये वही मजदूर मिला है जो कि इसकी ट्रैवल हिस्ट्री जो है वो गुजरात बताई जा रही है। तो यानी कि अब केसेस लगातार जो है यहाँ से मिल रहे हैं। तो अब देखने वाली बात हुई कि देवघर के उपायुक्त ने जो बातें कही है, उन्होंने कहा कि जैसे ही ये केस मिला, मरीज को क्वारंटाइन सेंटर से इलाज के लिए जो है अस्पताल, कोविड अस्पताल में जो है वो भर्ती करा दिया गया है। एहतियातन उस गांव के आसपास के सारे इलाके सील कर दिए गए हैं। भुरकुंडा के आसपास जो है रोडों पर दंडाधिकारियों की नियुक्ति कर दी गई है और एहतियातन जितने भी आवश्यक कदम उठाने थे वो कदम उठाए गए हैं। तो आज देखा आपने कि किस तरीके से जो दिन बीता वो तीन नए केसेस के साथ एक तरीके से Hindpidi जो है फिर से हॉटस्पॉट के रूप में जो है चिन्हित हुआ है। संतावन प्लस तीन मामला पहुंच चुका है साठ पर। jharkhand में कुल पॉजिटिव केसेस की संख्या इस वक्त हो चुकी है साठ और लगातार सरकार कह रही है कि Hindpidi और आसपास के इलाकों में कड़ाई जो है वो बरती जा रही है, लेकिन फिर भी यहाँ से केसेस निकल रहे हैं। ऐसे में सवाल तो सिस्टम से पैदा होता ही है कि आखिर इतनी कड़ाई और इतनी सावधानी के बाद Hindpidi क्यों jharkhand सरकार के लिए एक सिरदर्द बना हुआ है। जी हाँ, हम आपको और बता देते हैं कि नए-नए जो इलाके हैं वहाँ पर भी धीरे-धीरे अब कोरोना के जो मरीज हैं वो मिल रहे हैं। चाहे आपने देखा कि Simdega का मामला हो, चाहे आपने देखा कि गढ़वा का, और अब संथाल में दूसरा केस मिलने के बाद जो है पूरे तरीके से हड़कंप मचा हुआ है। और संथाल में बाकी अगर रिपोर्ट्स देखें तो अभी भी बहुत सारे सैंपल्स जो हैं वो पेंडिंग में हैं। बहुत ज़्यादा दबाव धीरे-धीरे बढ़ रहा है। पीएमसीएच हो या फिर रिम्स के माइक्रोबायोलॉजिकल डिपार्टमेंट की बात हो या फिर जो एमजीएम की सैंपल टेस्टिंग है, वहाँ पर हर जगह जो है ज़्यादा से ज़्यादा सैंपल्स अभी पेंडिंग पड़े हुए हैं, इसलिए संक्रमण का खतरा और बढ़ा हुआ है। और अब सरकार जो है ने कुछ एहतियातन और ठोस कदम उठाए हैं। मसलन Hindpidi में सीसीटीवी कैमरे लगा दिए गए हैं, अब सीसीटीवी कैमरे से वहाँ निगरानी हो रही है।
ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोगों को घरों के अंदर रखा जा सके, क्योंकि यह ऐसा संक्रमण है जो आदमी से आदमी के बीच फैलता है और चेन तोड़ना जो है वो इस वक्त बेहद अहम है। अगर चेन को तोड़ने में सरकार कामयाब होती है तो ये Hindpidi हो या आसपास रांची के इलाके हो या फिर अलग-अलग जगहों के, या कोल्हान प्रमंडल हो, छोटा नागपुर हो, संथाल प्रमंडल हो, समय जो है वो मिलेगा, लेकिन चेन को तोड़ना जो है वो ज़रूरी है। अभी जो मरीज़ की टोटल संख्या 60 है, उसमें आप देख रहे हैं रांची से अकेले 38 मरीज हैं, यानी कि लगभग यहाँ पर 60% का आंकड़ा जो है ये टच हो रहा है। Hindpidi अभी भी नासूर बना हुआ है, लेकिन अब देखने वाली बात हुई कि ये जो केसेस मिले हैं इसके बाद सरकार जो है नए सिरे से क्या-क्या कदम उठाती है। अब अगला जो बड़ा महत्वपूर्ण अपडेट है हाई कोर्ट को लेकर, हाई कोर्ट में आज जो है 24 तारीख को जो है बड़ी सुनवाई होनी थी, लेकिन अब आज होगी। आज बड़ी महत्वपूर्ण सुनवाई होगी क्योंकि सरकार की तरफ से जवाब ठीक समय पर नहीं मिला था, तो हाई कोर्ट जो है पूरा उनका जवाब जो है वो पढ़ नहीं पाया। तो आज जो है बड़ी अहम सुनवाई होगी और हाईकोर्ट जो है वो निर्देश दे सकता है राज्य सरकार को, हाईकोर्ट निर्देश दे सकता है केंद्र सरकार को। अब देखने वाली बात होगी। हालांकि Hemant soren सरकार लगातार दावे कर रही है, Hemant soren सरकार यह भी कह रही है कि राज्य में लगभग जो पैसे भेजे जा रहे हैं 1,11,000 लोगों के खातों में पैसे जो है वो पहुंचा दिए गए हैं, ट्रांसफ़र किया जा चुका है और लगभग तीन पूरे जो निबंधन का मामला है वो ज़्यादा, लेकिन टाइम पीरियड को लेकर जो है वो एक छूट दी गई है कि आप सहायता ऐप पे अभी भी निबंधन जो है वो हो सकेगा, आपका रजिस्ट्रेशन हो सकेगा, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, इसका टाइम जो है वो ख़त्म नहीं होगा। ये एक सरकार का अच्छा फैसला इस वक्त माना जा रहा है, क्योंकि आपने देखा कि सहायता ऐप से जो बाहर मजदूर भाई फंसे हुए हैं उन वो लगातार उस पर रजिस्टर कराकर उनके खातों में जो है सरकार के द्वारा पैसा भेजा जा रहा है। जो भी अपडेट होगा इसके रिगार्डिंग हम ज़रूर आप तक पहुंचाएंगे। अगला जो महत्वपूर्ण अपडेट है, दीपक प्रकाश साहब ने क्लियर किया है कि राज्य को दो सौ चौरासी करोड़ से ज़्यादा की मदद की गई है, अलग-अलग मदों के माध्यम से केंद्र सरकार ने मदद किया है, लेकिन जो सत्ता पक्ष में बैठे हुए लोग हैं वो लगातार जनता को बेवकूफ़ और गुमराह बनाने का प्रयास कर रहे हैं। हालांकि रामेश्वर उरांव साहब ने, वित्त मंत्री जो jharkhand, उन्होंने कहा कि सिर्फ दो सौ चौरासी करोड़ की मदद की हुई है, उसके अलावा jharkhand की कोई मदद नहीं की गई है। देखने वाली बात होगी, वक्त और बदलती हुई सियासत के हर एक पहलुओं को हम ध्यान में रखते हैं। jharkhand में आगे क्या होगा ज़रूर हम आप तक पहुंचाने, पहुंचाने का प्रयास करेंगे। Alltime Public India देखते रहिए, अफवाहों से दूर रहिए, सच्चाई के साथ रहिए। जय हिंद, जय भारत, जोहार jharkhand, जय jharkhand.